ये कहा जा सकता है कि नीतीश कुमार जब चाहेंगे तब अपनी पार्टी और अपनी सरकार दोनों को मजबूती प्रदान कर देंगे। आपको बता दें कि जातीय गणना का रिपोर्ट आने के बाद नीतीश कुमार ने जिस तरह से अलग अलग समुदाय के लोगों से अलग अलग समूह से मीटिंग करना शुरू किया, उसके बाद से कई चर्चाएं सामने आ गई। अब ये चर्चा जबरदस्त ढंग से उठ रही है कि नीतीश कुमार आने वाले समय में एक बड़ा राजनीतिक खेल खेलना चाहते हैं। अलग अलग जातियों के समूह जो हैं वो अपने अपने हक हुकूक की बात करना शुरू कर चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इस इन आंकड़ों को लेकर के भी संशय की स्थिति बनी हुई है। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका Bharat Live में। लगातार Bihar और Bihar की राजनीति को लेकर के चर्चाएं शुरू हो गई हैं और नीतीश कुमार के दांव पेंच को कहीं ना कहीं अच्छी तरह से समझने वाले लोग भी पिछड़ जाते हैं। खास करके अगर बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय जनता दल के पुरोधा लालू प्रसाद यादव भी नीतीश कुमार को कहीं ना कहीं एक नज़र इधर रखते हैं तो एक नज़र उधर रखते हैं कि नीतीश कुमार कब कौन सा दाव खेल दें जिससे कि सारा का सारा खेल ही बदल जाए। एक बार फिर से नीतीश कुमार ने ऐसा पासा फेंका है कि पूरी तरह से अब चर्चा का विषय बन गया है और भारतीय जनता पार्टी को अपना कुनबा बचाने की कहीं ना कहीं अब तैयारी शुरू हो चुकी है। आपको याद होगा कि नीतीश कुमार ने जब प्रयास शुरू किया था NDA के विरुद्ध एक बड़ा गठबंधन बनाने का, तो इंडिया गठबंधन के नाम से एक बड़ा गठबंधन बना जिसमें कहा जा रहा है कि ढाई दर्जन से ज़्यादा दल शामिल हुए। उसके एवज में NDA ने भी, यानी भारतीय जनता पार्टी ने भी एक कोशिश किया, एक प्रयास किया और एक बड़ी बैठक करके 30 से ज़्यादा दलों के शामिल होने का लिस्ट जारी किया। लेकिन इस लिस्ट और उस लिस्ट में काफ़ी अंतर था, क्योंकि जो गठबंधन नीतीश कुमार ने बनाने की तैयारी शुरू की थी उस गठबंधन में कई ऐसे दल थे जो कई राज्यों में स्थापित हैं। अब इन सारी बातों को लेकर के भारतीय जनता पार्टी अपना पीठ तो थपथपा रही थी, लेकिन नीतीश कुमार से डर बना हुआ था। अब नीतीश कुमार ने ऐसा पासा फेंका है कि NDA में भगदड़ मचने की पूरी पूरी संभावना व्यक्त की जा रही है। आपको बता दें कि जातीय गणना का रिपोर्ट आने के बाद Bihar में जो माहौल है उससे आप वंचित नहीं होंगे। Bihar में अलग-अलग जातियों के समूह जो हैं वो अपने अपने हक हुकूक की बात करना शुरू कर चुके हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इस इन आंकड़ों को लेकर के भी संशय की स्थिति बनी हुई है। लेकिन नीतीश कुमार का ये कहा जा रहा है कि चाणक्य नीति है, गेम प्लान है, जिसने कहीं ना कहीं एक बड़ा कंफ्यूजन पैदा कर दिया है और इस कंफ्यूजन में नीतीश कुमार ने अपना एंगल भी सीधा कर लिया है। इसी एंगल से कहीं ना कहीं डर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व। और कहीं इस बात को अगर देखा जाए तो नरेंद्र मोदी एक बार फिर नीतीश कुमार के निशाने पर हैं और अगर NDA में टूट हुई तो अमित शाह भी इस टूट को नहीं बचा पाएंगे। एक तरफ आपने देखा होगा कि लगातार ये कहा जा रहा है, दो दिन पहले ही सम्राट चौधरी ने कहा कि मात्र, मात्र दो से तीन महीने या एक से दो साल का मेहमान है नीतीश कुमार। उसके पीछे कारण था कि लगातार जनता दल यूनाइटेड से नेताओं का पलायन। एक तरफ जहां Bihar में पलायन रोकने में नीतीश कुमार असफल रहे, वहीं अपनी पार्टी में भी पलायन रोकने में असफल नजर आ रहे हैं। लेकिन इन सब के बावजूद नीतीश कुमार को लेकर के अभी भी ये कहा जा सकता है कि नीतीश कुमार जब चाहेंगे तब अपनी पार्टी और अपनी सरकार दोनों को मजबूती प्रदान कर देंगे। इन्हीं सिलसिलों में आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने एक ऐसा पासा फेंका है जो कहीं ना कहीं जा करके असर किया है और अलग-अलग जो क्षेत्रीय दल हैं, छोटे-छोटे दल हैं, वो सब एक बार फिर से नीतीश कुमार के तरफ देखना शुरू कर चुके हैं। आपको बता दें कि जातीय गणना का रिपोर्ट आने के बाद नीतीश कुमार ने जिस तरह से अलग-अलग समुदाय के लोगों से, अलग-अलग समूह से मीटिंग करना शुरू किया, उसके बाद से कई चर्चाएं सामने आ गई। अब ये चर्चा जबरदस्त ढंग से उठ रही है कि नीतीश कुमार आने वाले समय में एक बड़ा राजनीतिक खेल खेलना चाहते हैं और इस खेल में उन्होंने एक अल्पसंख्यक तो एक अति पिछड़ा समाज से और एक सवर्ण समाज से अपने साथ मंत्रिमंडल में शामिल करके उप मुख्यमंत्री बनाने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ऐसी स्थिति में कौन होगा चेहरा, इस बात के लिए लगातार अब होड़ लग गई है। कई दल और कई नेता आवेदन देना भी शुरू कर चुके हैं कि मैं उसके लायक हूं, मैं उसके लायक हूं, मैं उसके लायक हूं। अब इस आवेदन में से किसे छांट करके शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा, ये आने वाला वक्त बताएगा। और नीतीश कुमार एक बार फिर से एक बड़ा राजनीतिक ट्विस्ट कर सकते हैं। अंदर की बात यह है कि नीतीश कुमार अब इस रास्ते पर आगे निकल पड़े हैं और कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की परेशानियां बढ़ती हुई नजर आ रही है। हमने आपको पहले भी बताया था कि नीतीश कुमार ने 2005 में कौन सा खेल खेला था। एक अधिकारी की बात हमने आपको कल ही बताया था कि उस अधिकारी से फीडबैक लेने के बाद, सर्वे रिपोर्ट लेने के बाद, गुप्त जो सूचनाएं थी उसे लेने के बाद नीतीश कुमार ने पूरा पासा पलट दिया था और लालू प्रसाद को सत्ता से बेदखल कर दिया था। एक बार फिर से नीतीश कुमार उसी रणनीति के तहत एक नया खेल खेलने जा रहे हैं जो कहीं ना कहीं दलित समाज, अल्पसंख्यक समाज और अति पिछड़ा के साथ साथ सवर्णों को भी नीतीश कुमार के साथ जोड़ करके रखेगा। क्या होगा ये हम आने वाले वक्त में बताएंगे। लेकिन एक तरफ जहां 36% वोट बैंक वाले अति पिछड़ा समाज, तो 27% वाले पिछड़ा समाज के खुद वो नेता हैं। दूसरी तरफ 19% से ज़्यादा दलितों की बात करें तो सामान्य वर्ग की अगर बात करते हैं तो इन सभी को मिला करके कहीं ना कहीं नीतीश कुमार एक नया नेक्सस पैदा करने जा रहे हैं जो उनके वोट बैंक को एक बार फिर से स्थापित कर देगा। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।